आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, इस क्वेश्चन में अपने पास बोला गया है कि जो gravitational force है, जो मेरे पास यहाँ पे Sun है, वो क्या कर रहा है, एग्जर्ट कर रहा है अपने पास यहाँ पे Earth पे, उसका मैग्नीट्यूड अपने पास यहाँ पे कितना गिवन है, एफ वन गिवन है। और यहाँ पे बोला कि मेरे पास यहाँ पे जो Earth है वो जो Sun पे एग्जर्ट कर रहा है gravitational force, उसका जो मैग्नीट्यूड हमारे पास यहाँ पे, उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एफ टू गिवन है। तो बोला जो एफ वन और एफ टू में रिलेशनशिप होगा वो क्या होगा अपने को यहाँ पे बताना है। तो इस क्वेश्चन को अपन यहाँ पे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मेरे पास क्या है, अपने को पता है कि जो Earth होती है वो क्या करती है, हमारे पास यहाँ पे जो Sun है उसके अराउंड में इलिप्टिकल ऑर्बिटल में मोशन करती है। तो मेरे पास यहाँ पे क्या करती है, जो अपना Earth होती है वो Sun के अराउंड में इलिप्टिकल ऑर्बिटल में मोशन करती है। और अपना जो Sun होता है वो क्या होता है, यहाँ पे इसकी जो फोकस होता है उस पर होता है। तो यहाँ पे अपना जो Sun होता है बेसिकली ये मेरे पास यहाँ पे इसका Sun होता है, ये अपना Sun होता है, इसको मैंने यहाँ पे एस से डिनोट कर रहा हूँ। और Sun का मास को मैं बोलता हूँ यहाँ पे कुछ एम एस है यहाँ पे, और किसी पॉइंट पे बोल रहा हूँ यहाँ पे ये अपना Earth है, Earth भी हमारे पास क्या है, एक स्फेरिकल है यहाँ पे प्लेनेट होता है। तो Earth का मास है किसी पॉइंट पे, Earth का मास मैं बोलता हूँ मेरे पास यहाँ पे कैपिटल एम, सबस्क्रिप्ट में ई लिखता हूँ Earth के मास के लिए। किसी पॉइंट पे इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है यहाँ पे, दोनों मेरे पास जो प्लेनेट है उनके बीच की जो डिस्टेंस है यहाँ पे, उसको मैं बोलता हूँ उसकी वैल्यू है यहाँ पे आर है। तो क्या होगा यहाँ पे, दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे जो Sun पे जो फोर्स लगेगा ड्यू टू अपने पास यहाँ पे Earth, तो उसको बोलता हूँ यहाँ पे force on Sun due to Earth. और यहाँ पे क्या करेगा अपने पास जो अपना Sun होगा वो Earth को अट्रैक्ट करेगा, तो मेरे पास आएगा force on Earth due to Sun. तो यहाँ पे मेरे पास जो फोर्स है, force on Sun planet due to Earth, इसका अगर मैं मैग्नीट्यूड लिखूँ तो मैग्नीट्यूड क्या आएगा, डायरेक्शन तो क्या आएगा, दोनों को मिलाने वाला लाइन के अलोंग में आएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेगा अपने पास Sun है उसको Earth अपने पास अट्रैक्ट करेगी, और यहाँ पे जो मैग्नीट्यूड आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा G into mass of Sun mass of Earth divide by इन बीच की डिस्टेंस आर स्क्वायर। सिमिलरली अपने पास जो फोर्स आएगा Earth पे ड्यू टू Sun, उसका अगर मैं मैग्नीट्यूड देखूं तो वह आएगा, उसकी वैल्यू आएगी G into mass of Sun mass of Earth divide by R square. क्योंकि मेरे पास यहाँ पे क्या है, सॉलिड स्फीयर होते हैं दोनों, तो इनको मैं एज ए पॉइंट मास है वो ट्रीट कर सकता हूँ। तो अपने क्या पता है कि जो force on Sun due to Earth है उसका मैग्नीट्यूड है वो क्या है, force on Earth due to Sun है, उसका जो मैग्नीट्यूड है उसके इक्वल है। मतलब मेरे पास क्या होगा, दोनों के बीच में लगने वाला जो gravitational force होगा उनका मैग्नीट्यूड क्या होगा, इक्वल होगा। तो बोल दूँ यहाँ पे इक्वल मैग्नीट्यूड होगा और जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी यहाँ पे एक दूसरे के ऑपोजिट होगी, ठीक है। ये हमारे पास किसका रोल होता है यहाँ पे, न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation क्या बोलता है कि कोई भी दो ऑब्जेक्ट होता है इन जनरल, उनके बीच में लगने वाला फोर्स क्या होता है यहाँ पे मैग्नीट्यूड में इक्वल होगा दोनों के ऊपर, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स है, gravitational force है वो एक्ट होगा। तो यहाँ पे अगर अपने को देखें तो दोनों पे लगने वाला फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहाँ पे अगर अपन ऑप्शन चेक करें कि कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट होगा, तो जो ऑप्शन सी है F one is equal to F two, इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो ऑप्शन सी है वो अपना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।